बिना टमाटर आलू की स्वादिष्ट सब्ज़ी कैसे बनाएँगे, यही सोचते रहते हैं ना। जब से टमाटर महँगा हुआ है लोग आलू की सब्ज़ी बनाना ही छोड़ दिए हैं। तो चलिए आज बिना टमाटर के आलू की स्वादिष्ट सब्ज़ी बना करके देखते हैं कैसी बनती है। तो इसके लिए पहले आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा और अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। Hello friends, welcome to my channel Anmol Pak Kala. Friends, आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम उबला हुआ आलू लिया है और ये छोटे साइज़ में आलू है। यदि आपके पास छोटे साइज़ में आलू नहीं है तो आप बड़ा आलू उबाल करके उसके पीस बना करके इस सब्ज़ी के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप छोटा आलू लें। तो मैंने सारे आलू का छिलका निकाल दिया है। अब आलूओं को हमें थोड़ा सा पिक करना है, जिसके लिए मैंने टूथपिक ली है और इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लिया है, ताकि जब हम आलू में इस तरीके से पिक करेंगे तो आलू इनके अंदर ज़्यादा चिपकेगा नहीं, इसीलिए थोड़ा सा मैंने तेल लगा लिया है। इस तरह से हम फटाफट सारे आलूओं में टूथपिक की सहायता से होल कर लेते हैं। उसके बाद हम इन्हें फ्राई करेंगे, जिसके लिए मैंने पहले से तेल रख दिया था गर्म होने के लिए। ये तेल एकदम हल्का धुआंधार गर्म होना चाहिए ताकि आलू बढ़िया से क्रिस्पी फ्राई हो जाएं। आंच को हम फुल रखेंगे। आलू थोड़े ज़्यादा हैं तो इनको फ्राई होने में समय लगेगा, तो अभी हम ऐसे ही आलूओं को छोड़ देते हैं, बीच-बीच में इन्हें इस तरीके से चलाते रहेंगे। और एक दूसरी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और तब तक हम मसाले भून लेते हैं। तेल गरम हो गया है तो इसमें हम आधा चम्मच राई, आधा चम्मच मेथी डालेंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे। एक बड़े साइज़ में बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज को कुछ सेकंड के लिए भून लेते हैं, हल्का कलर चेंज होने तक। अभी इसमें हम चार से पाँच हरी मिर्ची डालेंगे और दो लाल मिर्ची डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। प्याज जब तक भुन रहा है, आलू फ्राई हो गए हैं तो उन्हें हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। इस तरीके से हल्के गोल्डन कलर के हमें आलू फ्राई करने हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, आलू फ्राई हो गए हैं तो अब इन्हें हम कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। प्याज भी अच्छे से भुन गया है, इसका कलर चेंज हो गया है। तो अभी हम इसमें डालेंगे थोड़े से करी पत्ता। यदि आपके पास हैं तो ज़रूर डालिए, नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन यदि हो सके तो इसमें करी पत्ता ज़रूर डालिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में। कुछ सेकेंड इनको भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े सूखे मसाले। आंच को बिल्कुल लो कर देंगे ताकि मसाले जले नहीं। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। ये तीखी नहीं होती है, इससे सब्जी में कलर अच्छा आता है। और एक चम्मच पिसा हुआ सौंफ का पाउडर डालेंगे। इन मसालों को कुछ सेकंड भून लेते हैं। सारे सूखे मसाले हैं, जल ना जाएं, इसीलिए बस कुछ सेकंड इन्हें भूनना है। आंच को लो ही रखेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा लीटर फेंटा हुआ दही।
दही मैंने थोड़ा सा पतला ही लिया है, बहुत ज़्यादा मैंने दही को गाढ़ा नहीं लिया है। आंच को लो रखेंगे और दही को तब तक चलाते रहेंगे जब तक इसमें अच्छे से उबाला नहीं आ जाता है और ये बढ़िया से मिक्स नहीं हो जाता है। ध्यान रहे कि दही फटे नहीं, यदि दही फट जाता है तो सारी सब्जी का स्वाद बिगड़ जाता है और देखने में भी नहीं अच्छा लगता है। आंच को मध्यम रखेंगे और लगातार हम इसे चलाते रहेंगे। इस तरह से दही मिक्स भी होता रहता है और पकता भी रहता है। अभी एक मिनट बाद दही में अच्छे से उबाल आने लगा है तो हम इसमें आलूओं को डाल देते हैं जो मैंने फ्राई करके रखे थे। जब तक दही पकने ना लगे इसमें आलूओं को नहीं डालना है। एक तेज़ पत्ता डाल देते हैं, आप चाहें तो मसालों के साथ में तेज़ पत्ता डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार मैंने सब्जी में नमक डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिला देते हैं और दो मिनट हम इसे मध्यम आंच पर ढक करके पका लेते हैं। जब तक सब्जी पक रही है तो सब्जी का स्वाद बढ़ाने के लिए और थोड़ा सा अलग टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो पैकेट आलू भुजिया लिया है, तो इसे अभी पैकेट खोल करके कटोरी में निकाल लेते हैं। इससे ना सब्जी का स्वाद एकदम रिच हो जाता है। आप यकीन नहीं करेंगे कि सब्जी कितना ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। थोड़ा सा ऊपर से डालने के लिए मैंने दो चम्मच भुजिया अलग निकाल करके रख लिया है। अब बाकी का बचा हुआ भुजिया हम खलबत्ते में डाल करके दरदरा पीस लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं, पर उसमें बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर की तरह हो जाता है, तो हमें इसे थोड़ा सा दरदरा रखना है, इसीलिए मैंने इसे खलबत्ते में इस तरीके से पीस लिया है। तो चलिए अभी सब्जी को चेक कर लेते हैं। पहले हम सब्जी में पिसा हुआ भुजिया डाल देते हैं, उसके बाद सब्जी को बढ़िया से मिला देते हैं। इससे सब्जी में एक अलग ही टेस्ट आता है और सब्जी में थोड़ा सा गाढ़ापन भी आता है। वैसे तो सब्जी पक चुकी है, पर अभी इसमें भुजिया मिलाया है तो एक मिनट सब्जी को और ढक करके पका लेते हैं। एक मिनट बाद सब्जी को हम देख लेते हैं तो देखने से ही लग रहा है कि सब्जी पक गया है, सारा तेल ऊपर आ गया है और कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। तो अभी हम इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती डालेंगे। थोड़ा सा कस्तूरी मेथी भी आप डाल सकते हैं यदि पसंद करते हैं। इतना स्वादिष्ट ये सब्जी लगती है और देखने में भी बहुत लाजवाब लगती है। तो अभी धनिया पत्ती डालने के बाद सब्जी को मिक्स कर लेते हैं। इस सब्जी को आप चावल, रोटी किसी के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और बिना टमाटर के ये सब्जी आप सोच नहीं सकते हैं कि कितना स्वादिष्ट लगती है। एक बार जब बनाएँगे तभी आपको यकीन होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपको अगली इसी तरह की लाजवाब रेसिपी के साथ। हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं आपको इसी तरह की नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।